हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली मैं ट्रिगर्स के बारे में। ट्रिगर हो जाते हैं ना हम, सुना भी होगा ना, ऐसे कैजुअली हम बोलते हैं अरे यार तुम तो बहुत जल्दी ट्रिगर हो जाते हो, अरे उसने मुझे ट्रिगर कर दिया है ऐसे, है ना। ट्रिगर्स के बारे में हम सभी जानते हैं, फैमिलियर हैं। तो मैं आपको ट्रिगर्स के बारे में भी अच्छे से समझाऊंगी और जब हम ट्रिगर हो जाते हैं तो क्या चीज़ हमारे कंट्रोल से बाहर हो जाती है वो भी हम जानेंगे, समझेंगे, सीखेंगे और कैसे अपना सेल्फ कंट्रोल बढ़ाना है ये भी हम सीखेंगे। तो ये सॉल्यूशन ओरिएंटेड वीडियो है, लास्ट तक देखना है, शेयर ज़रूर करना है, सिर्फ अपना भला नहीं बाकी लोगों का भी भला करना है। चैनल पे नए हैं तो मुझसे ज़रूर जुड़ना है और मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम सीखना शुरू करें उससे पहले आप Dr Kashika Jain ऐप को डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप रोज़ाना ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें, मेडिटेशन करें और अपने आप को ट्रिगर होने से बचाएं, क्योंकि ब्रीदिंग एक्सरसाइज से, आपका मेडिटेशन से आपका माइंड शांत रहता है और एक शांत दिमाग आसानी से ट्रिगर नहीं होता है। तो चलिए सीखना शुरू करते हैं। जी, ये सात चीज़ें जो आपके कंट्रोल से बाहर चली जाती हैं जब आप ट्रिगर होते हैं। तो ज़रा पहले ट्रिगर ही समझ लेते हैं। ट्रिगर क्या है? ट्रिगर कुछ भी हो सकता है भाई। फाइव सेंसेस से कोई भी इंफॉर्मेशन आपको मिली एक्सटर्नल वर्ड से, राइट, आप उससे ट्रिगर हो सकते हैं। कोई चीज़ देख कर ट्रिगर हो सकते हैं, कोई चीज़ सुनकर ट्रिगर हो सकते हैं, कोई स्मेल कर कर, किसी टेस्ट से, किसी टच से, किसी भी तरीके से आप हो सकते हैं, या आप ट्रिगर इंटरनल वर्ड से भी हो सकते हैं। कोई भी आपके पास मेमोरी पड़ी है या इसे आप एक्सपीरियंस कह लीजिए, उससे भी आप ट्रिगर हो सकते हैं। सो, आपके अंदर से कुछ भी ऐसे स्टिमुलस मिला आपको या बाहर से मिला और आप हो गए ट्रिगर। तो ट्रिगर कुछ भी हो सकता है, कोई ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, कोई पर्सन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ट्रिगर। सो, जब आप ट्रिगर हो जाते हैं, अब ट्रिगर का क्या मतलब है कि यानी कि हमारे को कुछ थ्रेट लगता है, यानी कि हमारे अंदर कुछ इनसिक्योरिटी और फियर आती है। सो, ट्रिगर होने का क्या मतलब है? ये ट्रिगर होने का मतलब ये है कि आपके अंदर की कुछ इनसिक्योरिटी, फियर, डिस्कम्फर्ट रिफ्लेक्ट हो रहा है। ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि आपकी रॉन्ग इंटरप्रिटेशन है, किसी भी चीज़ के लिए आपकी रॉन्ग मीनिंग दे दिया है आपने।
इसलिए हो रहा है आपके साथ, रॉन्ग मीनिंग की वजह से। तो जब भी हम किसी भी सिचुएशन का, किसी भी पर्सन के लिए, किसी भी चीज़ के लिए कुछ हमारी रॉन्ग कंडीशनिंग हो जाती है, यानी कि अगर ये ऑब्जेक्ट मैंने देखा तो उसके साथ मेरा जुड़ा हुआ कोई भी एक्सपीरियंस, मेरी कोई मेमोरी रिफ्लेक्ट होगी, कोई थॉट आ सकता है, मुझे कोई फीलिंग आ सकती है, एकदम से कुछ भी ऐसा आ सकता है। तो यानी कि ये ट्रिगर क्या होता है, एक कंडीशनिंग रिस्पॉन्स होता है यहाँ पर हमारा। तो इसको समझते हैं, ये होता है कंडीशनिंग रिस्पॉन्स। यहाँ लिख देती हूँ मैं, कंडीशनिंग रिस्पॉन्स आता है। तो किसी भी पर्सन को, जैसे होता है ना कि किसी पर्सन को हमने देखा, बस देखते ही हमारा मूड ख़राब हो गया, क्योंकि हमारा कोई प्रीवियस एक्सपीरियंस, कोई हमारे पास मेमोरी, कुछ उसके लिए बिलीफ बना पड़ा है जो उसको देखते ही हमारे को याद आ गया और हम ट्रिगर हो गए। वो कुछ भी किसी से भी हो सकता है। सो यानी कि कुछ कंडीशन रिस्पॉन्स है। जब हम ट्रिगर हो जाते हैं उस टाइम पर हमारा माइंड थ्रेट, इनसिक्योरिटी को, है ना, उस डिसफंक्शन बिलीफ जो हमारे को मिसगाइड कर होता है, हमारे को मतलब हमारे ब्रेन के पास रॉन्ग इन्फॉर्मेशन उस पार्ट के पास जो थ्रेट से डील करता है जारी होती है, तो वो एकदम से हमारे अंदर सेफ्टी सीक करने के लिए इमरजेंसी मोड चालू कर देता है। वो जैसे ही इमरजेंसी मोड चालू होता है तो हमारे कंट्रोल से बाहर क्या हो जाता है, we don't choose to go into fight और फ्लाइट मोड। ये हमारे हाथ में नहीं होता कि हम कब फाइट फ्लाइट मोड में जाएंगे, ये ऑटोमेटिक होता है। हमारे ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का पार्ट है ना, सिंपैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक। तो सिंपैथेटिक है वो क्या है, फाइट फ्लाइट मोड, यानी कि हम चूज़ नहीं करते हैं, हमारा ब्रेन चूज़ करता है, उसे अपने आप चूज़ करता है, क्योंकि हमारा जो स्टोन एज ब्रेन है उसका क्या है, हमेशा से थ्रेट को डिटेक्ट करने का ही मेन काम रहा था, तो वो अपने आप ही डिटेक्ट करता है और वो फाइट फ्लाइट मोड को अपने आप ही चालू कर देता है। हम कहते नहीं हैं। अगर आपने ऐसा एक्सपीरियंस भी किया होगा ना, आप गाड़ी से जा रहे हैं और सामने से कोई गाड़ी तेज़ी से आ रही है, कोई बराबर से रैश ड्राइविंग करते हुए निकला है एकदम से, है ना, कई बार ऐसा होता है कि तेज़ी से ब्रेक लगे, हम एकदम डर जाते हैं, फियर रिस्पॉन्स आता है। उस वक्त हम ये नहीं सोचते हैं कि हमें डरना है या नहीं डरना है, मतलब उसमें उस टाइम पर थिंकिंग का कोई रोल नहीं होता, अपने आप ही वो फाइट फ्लाइट मोड है ना, आपके सामने कोई भी ऐसे जानवर आ गया, आपको खतरा लग रहा है तो आप एकदम भागते हैं, ये नहीं खड़े होकर सोचते कि मैं भागूँ कि नहीं भागूँ, तो वो फाइट फ्लाइट मोड अपने आप ही चालू होता है, ऑटोमेटिक चालू होता है। तो उसमें हम चूज़ नहीं करते हैं। हम और क्या चूज़ नहीं करते हैं, we don't choose to have a panic attack. भाई नहीं चूज़ करते हैं हम पैनिक अटैक, अपने आप आता है। पैनिक अटैक भी क्या है, एक तरीके का डिफेंस मैकेनिज्म है, यानी कि जब ओवरवेलमिंग हो रहा होता है, बहुत ज़्यादा टू मच हो गया, भाई अब नहीं समझेगा, तो एक टेम्प्रेरी शट डाउन हो गया, So panic attack life threatening नहीं होता है, लेकिन उसके सिम्टम्स इतने सीवियर होते हैं। क्यों होते हैं सिम्टम? क्योंकि हमारा जो प्रिमिटिव ब्रेन है वो हमारा लिम्बिक एरिया, वही हमारे बॉडी के ऑर्गन्स को सबको कंट्रोल करता है। इनवॉलेंट्री एक्शंस जो होते हैं हमारे, यानी कि ऑटोमेटिक जो होते हैं, उसको कंट्रोल करता है। जब भी कुछ ऐसा थ्रेट सेंस करता है वो, तो वो बॉडी को anxiety देना शुरू कर देता है। और कई बार वो थ्रेट को बहुत ओवर सेंस कर लेता है, तो वो बहुत ज़्यादा सीवियर जब सिम्टम्स आते हैं तो वही स्टेट एक पैनिक स्टेट होती है, टेम्प्रेरी शट डाउन कि अभी और इससे ज़्यादा नहीं संभाला जा सकता, तो वो क्या है, पैनिक स्टेट होती है। ये भी हम चूज़ नहीं करते हैं। We don't choose to become hyper vigilant. हम हाइपर विजिलेंट होना नहीं चूज़ करते हैं। हाइपर विजिलेंट होने का मतलब क्या है? बिल्कुल एकदम अलर्ट, छोटी छोटी बातों पर नज़र रखना, ये अपने आप होता है। ऐसा होता है ना, अभी भी कोई बहुत हाईली एंक्शियस होता है, बहुत ज़्यादा घबराया हुआ डरा हुआ होता है, तो बारीक बारीक वो चीज़ें भी वो नोटिस कर लेता है जिसे कि कोई और नोटिस नहीं कर पाता है। सो हम हाइपर विजिलेंट होना भी, बहुत हद से ज़्यादा चौकन्ना होना भी चूज़ नहीं करते हैं। वो अपने आप ही हमारे अंदर का सिस्टम, हमारा ब्रेन चूज़ करता है। We don't choose emotional numbing. हम इमोशनल नंबिंग भी नहीं चूज़ करते, इमोशनली नंब हो गए हैं, वो भी सब हमारे अंदर ऑटोमेटिक चलता रहता है, क्योंकि हमारे ब्रेन का वो हिस्सा वो अपने आप ही सिचुएशन के अकॉर्डिंग जो उसे बेस्ट लगता है उस टाइम पर, उसी तरीके से वो हमारे से ऑटोमेटिकली चेंजेस करता रहता है हमारी बॉडी में। हमारी body and mind closely linked हैं। हम ना बॉडी है ना माइंड है, हम बॉडी माइंड है, साइकोसोमेटिक है हम, तो एक दूसरे का असर आता ही है। सो, जैसे ही हमारे दिमाग ने कुछ थ्रेट सेंस करके हम ट्रिगर हो गए, तो उस टाइम पर वो हमें ये सब चीज़ें इसलिए ऑटोमेटिकली फील कराते हैं ताकि हम अपने आप को सेव कर सकें। सो, हमें इमोशनल नंबिंग भी हम चूज़ नहीं करते हैं। We don't choose to freeze. हम फ्रीज होना भी नहीं चूज़ करते हैं, ना फाइट फ्लाइट ना फ्रीज, कुछ नहीं। सो फाइट फ्लाइट फ्रीज सारे के सारे रिस्पॉन्सेज जो होते हैं वो ऑटोमेटिक होते हैं। We don't choose to have intrusive memories. उस टाइम पर जो हमारी इंट्रूसिव मेमोरीज यानी कि डिस्टॉर्टेड मेमोरीज भी आने लग जाती है हमें, जो स्टोरीज़ हमारा दिमाग बनाने लगता है, कुछ एडिशंस हो जाते हैं, कुछ डिलीशन हो जाते हैं उसमें, वो भी हम चूज़ नहीं करते। तो इसमें क्या होता है, ये स्टोरीज़ कई बार प्योरली फेक होती हैं, कई बार इनमें बहुत सारे डिस्टॉर्शंस होते हैं, मतलब कुछ इसमें से मिसिंग होता है और कुछ एडिशन होता है, मतलब कुछ ओरिजिनल में या तो मिस कर देगा और ऐड कर देगा कुछ, किसी भी वे में डिस्टॉर्ट कर सकता है या टोटली फेक भी होती है, तो वो स्टोरी बन सुनाने लग जाता है। हमारा माइंड एक बहुत ही बड़ा स्टोरी टेलर है, वो एज्यूम करता रहता है और स्टोरी हमें बताने लगता है, वो भी हमारे हाथ में नहीं होता है उस टाइम पर जब ऐसा इमरजेंसी मोड चालू हो जाता है। तो we don't choose to disassociate.
डिसोसिएशन भी हम चूज़ नहीं करते हैं। ये भी एक तरीके का डिफेंस ही है कि जब भी हमें लगता है कि हम उस सिचुएशन में कुछ नहीं कर सकते हैं तो हम अपने थॉट से, फीलिंग से, एनवायरनमेंट से, सेल्फ से, सबसे डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। सो हम ये बिल्कुल डिस्कनेक्टेड फील करते हैं, हम किसी भी चीज़ से फील कर सकते हैं डिस्कनेक्ट फ्रॉम थॉट्स, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सताता है, फीलिंग्स, सेल्फ, एनवायरनमेंट, कुछ भी हो सकता है। जैसे मैं ऐसे बहुत सारे केसेस देखती हूँ, जैसे एक लेडी है, उनको फैमिली इश्यूज़ हैं, उनकी मदर इन लॉ से उनको इश्यूज़ हैं, तो क्या है कि अब वो मदर इन लॉ को कुछ कह नहीं सकती हैं, फैमिली में ऐसा कुछ अरेंजमेंट नहीं हो पा रहा है कि उनकी मदर इन लॉ को उनसे दूर कर दिया जाए, तो उनको साथ ही होना होता है। तो जब भी वो अ, ऐसे हेल्पलेस फील करती हैं तो उनका माइंड क्या है, ऑटोमेटिकली उनको डिसोसिएट कर रहा है, डिसोसिएशन ऑटोमेटिकली हो रहा है। अभी कुछ टाइम से वो सफ़र कर रही है कि ऐसे कि वो अपने आप से कनेक्टेड, एनवायरनमेंट से कनेक्टेड, अपने ही घर में अच्छी तरह से कनेक्टेड फील नहीं करती हैं। तो ये सब क्या है, ये डिफेंस मैकेनिज्म है। सो, हमें ये समझना होगा कि ये सब हमारे हाथ में नहीं होता और ये एक तरीके की एंग्जाइटी, फाइट फ्लाइट रिस्पॉन्स ही होता है, जिसमें एक पर्सन का बहुत लो मूड भी रह सकता है, उसे बहुत एंग्शियस भी फील हो सकता है, उसको नींद नहीं आ रही है, उसे और फिजिकल सिम्टम्स आ रहे हैं। किसी भी तरीके से आपका माइंड, ये सारे के सारे डिफेंसेस हैं जो ऑटोमेटिकली लगते हैं जब आप ट्रिगर हो जाते हैं। तो आप अपने ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई करें कि आपके क्या ट्रिगर्स हैं। ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई कर कर उससे जो एसोसिएटेड आपके अंदर कोई भी बिलीफ है, कोई भी फीलिंग है, मेमोरी है, कुछ भी है आपके अटैच्ड है, उस सबको लिखें। क्योंकि जब एक्चुअल में आप एक्सपोज होंगे अपने ट्रिगर को, आपने उनके लिए पहले से कुछ अपने माइंड को क्लियर नहीं किया होगा, रिकंडीशनिंग नहीं की होगी, तो आप जब ट्रिगर हो जाएंगे बुरी तरीके से तो आपके कंट्रोल से बाहर निकल जाएगा, किसी भी तरीके का कोई भी रिस्पॉन्स आ जाता है, मतलब बहुत ही ऑटोमेटिक आएगा, ये पता भी नहीं चलेगा। जैसे मेरी एक क्लाइंट है, वो बहुत इमोशनली नम फील करती है, उनको कुछ पता नहीं रहता, बिल्कुल नमनेस उनको फील होती है। क्यों? क्योंकि वो इतना ज़्यादा परेशान है, उनका भी फैमिली इश्यूज़ ही हैं, तो उनके भी फैमिली इश्यूज़ हैं, तो उसमें भी उनके हस्बैंड उनकी बिल्कुल भी नहीं सुनते हैं। तो वो बहुत ज़्यादा पहले इतना एंग्शियस रहती थी, कई बार फेंट हो जाती थी, बॉडी पेन उनको बहुत ज़्यादा होता था, नींद नहीं आती थी। जब लंबे समय तक ऐसे ही चलता रहा तो वो इतना ज़्यादा ट्रिगर हो गई इन सब चीज़ों से कि उनके एक नहीं मल्टीपल ट्रिगर्स उनके ही घर में एक्टिव हो गए, तो अब वो इमोशनली नम फील करती हैं। तो वो जानबूझ के ऐसा नहीं कर रही होती हैं, वो अपने आप ही ऐसा हो रहा होता है। तो हमें क्या करना होता है, हमें अपने ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई करना होता है, क्योंकि ट्रिगर्स को अगर आपने एक बार बहुत अच्छी तरीके से आइडेंटिफाई कर लिया, कुछ भी हो सकता है, वो कोई पर्सन हो सकता है, कोई प्लेस हो सकता है, कुछ भी, कोई इमोशनल स्टेट हो सकती है, वो कुछ भी हो सकता है। तो समझते हैं हमारे ट्रिगर्स क्या-क्या हो सकते हैं। हमारे ट्रिगर्स कुछ भी हो सकते हैं।
हमारे ट्रिगर्स कोई पर्सन भी हो सकता है, कोई प्लेस भी हो सकता है, कोई चीज़ भी हो सकती है, कोई मेमोरी भी हो सकती है, कोई इमोशनल स्टेट भी हो सकती है। मतलब पांचों सेंसेस से, बाहर की दुनिया से कुछ भी देखकर एक्सटर्नल वर्ल्ड की इंफॉर्मेशन कुछ भी हो सकता है, या कुछ भी, कोई भी इंटरनल हमारे कुछ भी हो सकता है। तो ये इंटरनल भी हो सकता है और एक्सटर्नल भी कुछ भी हो सकता है। इंटरनल से यानी कि कुछ भी प्री रिकॉर्डेड है, कुछ भी ऐसे ट्रिगर हो सकते हैं। अब आपको अपने ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई करना है, तो आप क्या करें, आइडेंटिफाई करें अपने ट्रिगर्स को। जब आपने अपने ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई कर लिया, आपने एक लिस्ट बना लिया है, सो अब आप उससे ट्रिगर से जो कंडीशन रिस्पॉन्स है, यानी कि आपका कोई बिलीफ भी हो सकता है, वो आपका कोई इमोशन भी हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, वो आपका है ना, ए है तो बी आएगा। याद होगा ना वो पावलोव का एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट याद है? चलो क्विकली फिर से रिवाइज करा देती हूँ। डॉक्टर पावलोव ने क्या किया था, एक डॉग लिया था और उन्होंने उस डॉग के सामने बेल जब बजाई थी तो डॉग ने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया था, लेकिन जब उन्होंने उसको फूड ऑफर किया तो सलाइवेशन हुआ। सो, कुछ टाइम तक बार बार रिपीट किया गया इसको, बेल नो रिस्पॉन्स, उसके बाद food response, bell food bell food bell food bell food. कुछ दिनों बाद ये पाया गया कि बेल रिंग होते ही सलाइवेशन स्टार्ट हो गया, क्योंकि डॉग का दिमाग समझ गया था कि जैसे ही बेल रिंग हुई अब तो फूड भी आएगा इसके बाद। तो दो न्यूट्रल सिचुएशन अलग थी लेकिन वो जुड़ गई थी। सो ऐसा हम सबके साथ होता है, कुछ चीज़ें ऐसी होती रहती हैं हमारे जीवन में, रिपीट हो रही होती हैं, रिपीटेड, तो हमारे अंदर वो ट्रिगर सेट हो जाते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत हाई इमोशनल इंटेंसिटी के साथ होती हैं, तो वो एकदम से इमीडिएट इफेक्ट से उसमें ट्रिगर हो जाती हैं। कुछ तो रिपीटेशन से होती हैं, कुछ हाई इमोशनल स्टेट में जब हम होते हैं, हाइपर सजेस्टिव होते हैं, उस टाइम पर इमीडिएटली हमारे अंदर वो सेट हो जाती है। तो ये हम सबके साथ हो सकता है।
जैसे मुझे याद है कि मेरी डॉटर जब छोटी थी, ढाई साल के करीब की, तो एक बार वो मेरे साथ कार में जा रही थी, तो बच्चे जैसे सीट पर खड़े हो जाते हैं तो वो खड़ी हो गई थी और उस टाइम पर सीट बेल्ट भी प्रॉपर नहीं, नहीं लगी हुई थी। सो मैं कार चला रही थी तो सामने से एक स्कॉर्पियो में तीन चार लड़के बहुत तेज़ी से वो चलाते हुए आ रहे थे। जैसे उन्होंने एकदम से साइड से निकाली कार, तो थोड़ा सा एकदम से बहुत स्पीड से निकालने की वजह से, एकदम फियर रिस्पॉन्स की वजह से, जैसे ही मैंने गाड़ी को साइड में करने की कोशिश करी तो मेरी डॉटर एकदम से जो खड़ी थी सीट पे वो आगे लगी और जो वॉल्यूम कंट्रोलर होता है वो उसके नाक में घुसा, म्यूज़िक का म्यूज़िक सिस्टम का जो वॉल्यूम कंट्रोलर होता है वो उसके नाक में ऐसे घुसा, तो ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई। सो मैं नियर बाई हॉस्पिटल उसको एकदम साइड में गाड़ी खड़ी करके और पास में ही वॉकिंग डिस्टेंस पर एक मुझे हॉस्पिटल दिख गया, मैं उसको लेकर भागी थी। सो, उस दिन के बाद से वो, क्योंकि बहुत इमोशनल रिस्पॉन्स था एकदम से कि मेरी डॉटर के नाक से लगातार बिल्कुल ऐसे ऐसे टैप ऑन कर दिया, खून बह रहा था, छोटा बच्चा, तो मैं एकदम लेकर भागी। तो वो मेरे दिमाग में एक ट्रिगर बहुत टाइम तक ऐसे स्टोर हो गया था कि जब भी मैं कोई भी मैं ड्राइव कर रही हूँ और कोई भी बराबर वाली सीट पे बैठा हो, तो जैसे ही मुझे ब्रेक मारने हो या कुछ हो तो वो एकदम से हाथ ऐसे जाना मिलता बिल्कुल ऐसे बराबर वाले को प्रोटेक्ट करने के लिए ऑटोमेटिकली। तो ये क्या था, एकदम कंडीशनल रिस्पॉन्स, क्योंकि एक इमोशनल स्टेट थी बच्चे के लिए, एकदम से उसके नाक से खून बह रहा है और एकदम से आपको ऐसा लग रहा है कि काश ऐसा होता कि आप उसे प्रोटेक्ट कर पाते। तो वो दिमाग ने उसको एकदम ऐसे थ्रेट परसीव कर लिया कि जब भी तुम जाओगे और तुम्हें एकदम से ब्रेक लगाने हो, एकदम से काटना हो या कुछ भी है, तो जस्ट सेव करना है जो आपके बराबर में है। तो वो एकदम से ऐसा हुआ। तो अभी भी बहुत लंबे समय तक मेरे साथ ये रहा था, दो तीन साल तक ऐसे। फिर उसके बाद धीरे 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 मैंने सबको अपने आप को उस फियर से फ्री करा। आज भी अगर कभी ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा फास्ट कहीं पर ऐसे जा रहे होते हैं और कहीं ऐसे होता है कि कुछ भी एकदम से अचानक ब्रेक ना लगाने पड़ जाए या कुछ ऐसे साइड से कोई तेज़ी से ना निकल जाए, तो कई बार ऐसा होता है कि ऑटोमेटिकली मैंने नोटिस किया कि अभी भी एक आध बार ऐसा होता है कि मेरा हाथ ऑटोमेटिकली ऐसे जाता है। सो ये क्या है, ये कंडीशनिंग इफेक्ट है कि थ्रेट के उसमें कि कहीं ऐसा ना हो इफेक्ट आ जाए कुछ। सो, ऐसे हमारे अंदर इमोशनल कंडीशनिंग एकदम इमीडिएट भी हो जाती है और कई बार रिपीटेडली ऐसे होती है। तो अब हम जब अपने ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, हम उसके कंडीशन रिस्पॉन्स क्या है, हमारा कोई भी बिलीफ हो सकता है, कोई भी इमोशनल हमारा रिस्पॉन्स हो सकता है, या हमारे जुड़े हुए कोई भी एक्शंस हो सकते हैं। जैसे डॉग के केस में था सलाइवेशन, है ना, एक इमोशनल रिस्पॉन्स, तो हमारे कुछ भी ऐसे एक्शंस हो सकते हैं, जैसे मेरा एकदम से ऐसे हाथ जाता है ऐसे एकदम से पूरा, सो वो तो कुछ भी ऐसे हो सकता है हमारे कुछ भी कि हमने किसी को देखा तो ये थॉट ही आना है हमारे दिमाग में इस तरीके से, या फिर कुछ भी ऐसा है कि हम डर महसूस करेंगे, या फिर हम बहुत ज़्यादा खुश, पॉजिटिव भी होते हैं ट्रिगर्स, लेकिन पॉजिटिव ट्रिगर्स होते हैं तो मतलब वो तो हमें अच्छा ही करते हैं, लेकिन हम यहाँ पर बात स्पेशली नेगेटिव ट्रिगर्स की कर रहे हैं। किसी और वीडियो में पॉजिटिव ट्रिगर्स कैसे सेट कर सकते हैं, कैसे अपने माइंड की एंकरिंग कर सकते हैं, उसके बारे में मैं किसी और वीडियो में बात करूँगी, लेकिन यहाँ पर नेगेटिव सेंस वालों की बात कर रही हूँ। तो इमोशनल रिस्पॉन्स भी आता है कि एकदम से कुछ देखते ही सुनते ही रोना आ गया, या एकदम से डर लगने लग गया, कुछ भी ऐसे इमोशनल रिस्पॉन्सेज भी आ सकते हैं या कुछ ऐसे बिहेवियर रिस्पॉन्सेज भी एक्शंस के उसमें आ सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपने ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई करिए और उसके साथ एसोसिएशन क्या है वो आप लिखिए। इतना लिखने के बाद फिर उसके बाद आप उसको रिकॉल करने की कोशिश कीजिए कि ये कंडीशनिंग कैसे हुई आपकी, और फिर अपने आप को उस फियर से, उस इनसिक्योरिटी से रिलीज़ कीजिए। अपने जो बिलीफ हैं, जो आपके डिसफंक्शनल थॉट्स हैं, उनको चैलेंज करें, उनको हम करेक्ट करें, और हमारे जो एक्शंस हैं, जो अब हमारे ऑटोमेटिक एक्शंस बन गए हैं, है ना, जैसे हमारे होते हैं ना ऑटोमेटिकली जो हमारे कंट्रोल से बाहर के होते हैं, वो धीरे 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 आपके रुक जाएंगे जब आप अपने बिलीफ को और जो आपके इमोशनल रिस्पॉन्सेज है उससे फ्री होना शुरू हो जाएंगे। जब आप इस चीज़ को समझा लेंगे, जैसे मैं आपको अपने एग्जांपल दूँ तो जब मैंने समझा लिया था कि अरे एक बार ऐसे हो गया तो उसका मतलब ये थोड़ा ना है हर बार होगा, तो उसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन है कि जब भी कोई बैठा हो तो बराबर वाले को बोलो, इनकरेज करो कि सीट बेल्ट, और बच्चों के केस में तो खासतौर से सीट बेल्ट, और देखो ऐसे कोई छोटा बच्चा जा रहा हो तो, तो ये सब चीज़ें मैंने समझाया तो मैं धीरे धीरे उस चीज़ से बाहर आ गई थी। अब बहुत ही रेयर कभी ऐसा इफेक्ट होता है, क्योंकि माइंड के पास तो मेमोरी है ना, जहाँ पर माइंड को ऐसा लगता है तो वो अभी भी आपको इस तरीके से करता है, लेकिन ये बहुत रेयर हो गया, बहुत रेयर, सो उससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता है। तो हमें इसी तरीके से धीरे धीरे अपने ऊपर काम करना पड़ता है, ये एकदम से नहीं होता। तो आइडेंटिफाई करो जो कंडीशन रिस्पॉन्स है, और रिकंडीशनिंग करने के लिए हमें अवेयरनेस के बाद धीरे धीरे अपने उन फियर से फ्री होके, इनसिक्योरिटी से फ्री होके, थॉट्स चेंज करके जब हम अवेयर हो जाते हैं कि okay this is my trigger, अगर मैं इस सिचुएशन में जाऊंगी, इस पर्सन के साथ होंगी, इस ऑब्जेक्ट को देखूंगी, इस प्लेस पे जाऊंगी, इस इमोशनल स्टेट में होंगी, तो कुछ ट्रिगर होगा मेरे। सो, हम क्या होता है, अवेयरनेस की वजह से फिर वहाँ पर अपने कॉन्शियस एक्शंस ले सकते हैं, और कॉन्शियस एक्शंस जब हम लेंगे तो वहाँ पर क्या होता है, हमारी रिकंडीशनिंग स्टार्ट हो जाएगी। मतलब कॉन्शियस एक्शंस हमारे इमोशनल फीलिंग में भी हम अपने आप को समझते हुए ओवरवेलम ना फील करें, हम सही तरीके से सोचें तो वो इमोशनल रिस्पॉन्स चेंज हो जाएगा। और जो हमारे एक्शंस ले लेते हैं हम उसके बेसिस पर, उसमें भी हम अगर हम चेंज कर दें तो हम रिकंडीशन हो जाते हैं। तो हमें रिकंडीशनिंग के लिए क्या होता है, मेनली इंपॉर्टेंट तो देखो हमारी अवेयरनेस होती है। जब हमें अगर रिकंडीशन होना होता है तो अवेयरनेस तो हमारी इससे आ ही जाएगी। अवेयरनेस के बाद हमें क्या करना है, इसमें कॉन्शियस एफर्ट्स डालने हैं। So awareness plus conscious effort से हमारा रिकंडीशनिंग हो जाती है और इस तरीके से हम धीरे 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 अपने ट्रिगर से बाहर आ जाते हैं। हमें समझना होगा कि हमारे अंदर नेगेटिव ट्रिगर्स अगर पड़े रहेंगे तो वो ऑटोमेटिक मोड पर, मतलब हमारा कंट्रोल चला जाएगा और हमारा दिमाग किसी ना किसी तरीके से ऐसा कुछ करेगा। तो हमें उसका जो कॉज होता है वो ज़रूर ठीक करना है। अगर हमने उसका रूट कॉज ठीक नहीं किया तो वो क्या होगा, वो बार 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 रिस्पॉन्स बदल बदल के किसी ना रूप किसी रूप में आता ही रहेगा। आप ये सोचें कि ऊपर ऊपर से मैं बहुत कुछ चेंज कर लूँ अपने बिहेवियर में, या मैं अपने सिर्फ सिंपली ऊपर से थॉट को बदल लूँ, नहीं, जो उसमें एक्चुअल में थ्रेट है उसको तो आपको सॉल्व करना ही होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि सामने शेर है और आप बोले all is well, all is well, सब कुछ बढ़िया है। बोल तो आप बहुत अच्छा रहे हैं, पॉजिटिव है, मैं सेफ हूँ, मैं सेफ हूँ, मैं सेफ हूँ, all is well, all is well, लेकिन इससे काम नहीं होगा ना। तो वो जो आपका ब्रेन सेंस कर रहा है, जिसके पास ऑलरेडी उसकी पूरी स्ट्रांग मेमोरी है, पूरा क्लैरिटी है कि ये सच में ही डेंजर है, वो आपके रिस्पॉन्सेस को नहीं बदलने देगा और इतने में आप खतरे के शिकार हो जाएंगे। सो पॉजिटिव बोलना, ये बिलीफ चेंज करना और ये इमोशनल रिस्पॉन्सेज चेंज करना, एक्शन चेंज करना, ये सब तब काम करेगा जब भैया अपने रूट कॉज पर काम करेंगे आप। मतलब जहाँ से वो बार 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 इनसिक्योरिटी और फियर पैदा हो रहा है, उस पर जब आप काम करेंगे तब जाकर ये सब चीज़ें आपकी हेल्प करेंगी। मतलब आपको अपने एनवायरनमेंट से उसमें जो रियल सेंस में कुछ गड़बड़ है तो उसे ज़रूर ठीक करना पड़ेगा। इस बात का खास तौर से ध्यान रखिएगा। सो उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा कि क्या करना है और किस तरीके से आप अपने आप को सेफ रख सकते हैं और किस चीज़ के लिए आपको खुद को ब्लेम नहीं करना है या फिर दूसरों को ब्लेम नहीं करना है, लेबल नहीं करना है कमज़ोर है हम या कोई और नहीं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे कंट्रोल से बाहर हैं, वो हमारे कंट्रोल में कैसे आएंगी जब हम अपने प्रॉब्लम को रूट कॉज से ख़त्म करेंगे। सो उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छी तरीके से आप समझ में आ गया और अपनी हेल्प बहुत अच्छी तरह से कर ही लेंगे, है ना। घर बैठे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। खास ख्याल रखिएगा।